अब हमारा टॉपिक है magnitude of G above and below from earth surface, यानी ये gravitational acceleration अर्थ की सरफेस के हाइट पर जाने से इसमें क्या चेंज आता है और अर्थ की सरफेस के नीचे डेप्थ में जाने पर इस वैल्यू में, इस gravitational acceleration की वैल्यू में क्या चेंज आता है, हम इसको फाइंड करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले देखो दो डायग्राम बने हुए हैं। फर्स्ट में क्या है, बॉडी को हमने एच हाइट पर ले जा रखा है और सेकंड में अर्थ की सरफेस से एच डेप्थ में ले ले जा रखा है हमने बॉडी को। ठीक है, तो दोनों ही कंडीशन में हम देखेंगे कि ग्रेविटी पर क्या इफेक्ट पड़ता है। तो सबसे पहले इस कंडीशन में अबोव देखेंगे, है ना, जी की वैल्यू अर्थ की सरफेस से ऊपर देखेंगे। तो ए पॉइंट पर क्या हो जाएगा, at A G is equal to G M E upon R E square. ठीक है, ये जी की वैल्यू ए पॉइंट पर है। बी पॉइंट पर देख लेंगे जरा, एट बी चेंज होगी G dash G M E upon R E square के प्लेस पर हो जाएगा आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। क्लियर, दोनों को डिवाइड कर दो तो G dash upon G is equal to G M E upon R E plus H का whole square into R E square upon G M E हो जाएगा। ये cancel, G dash equal to G upon ये आर ई स्क्वायर और आर ई प्लस एच का whole square. G dash is equal to G R E square, यहाँ से देखो आर ई स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, one plus H upon R E बचा और ये कैंसिल हुआ, तो रिजल्ट निकल के आया G dash is equal to G upon one plus H upon R E का होल स्क्वायर, ये आया। इससे क्लियर है, जब एच की वैल्यू बढ़ाएंगे हम तो ये टर्म बढ़ेगी, ये टर्म बढ़ने के बाद वन में जुड़ेगा, नीचे डिनोमिनेटर बढ़ जाएगा, एच के बढ़ने से डिनोमिनेटर बढ़ेगा, जब डिनोमिनेटर बढ़ जाएगा तो जी डैश घटेगा, यानी एच इंक्रीज तो जी डैश डिक्रीज होगा, यानी हाइट बढ़ने से जी की वैल्यू घटेगी। ठीक है, अब देखते हैं इसकी डेप्थ पे क्या होता है सर। तो ए पॉइंट पर एट ए तो जी इज इक्वल टू होगा G M E upon R E square, first equation. अब बी पॉइंट पर देख लेते हैं, G dash equal to G M, देखो इस पॉइंट पर जो मास काम करेगा, जैसे हमने यहाँ पर देखा, यहाँ पर भी अर्थ का मास काम कर रहा है पूरा और यहाँ पर भी अर्थ का मास काम कर रहा है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज है। अर्थ ए पॉइंट पे तो अर्थ का पूरा मास काम करेगा, लेकिन इस पॉइंट पे जो मास काम करेगा वो केवल ये पोर्शन मास काम करेगा जो इनर सर्किल का मास, बाहर का मास काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ यही पॉइंट याद रखना है। बी पॉइंट पर मास एम ई ना रहे के केवल एम रहेगा और अपॉन रेडियस ये रहेगी, यानी आर ई माइनस एच का होल स्क्वायर। क्लियर। अब फिर दोनों इक्वेशन को आपस में डिवाइड कर देंगे। G dash equal to G, G M R E minus H का whole square into R E square upon G M E. G से जी कैंसिल, यहाँ तो सारा टर्म कैंसिल होगी थी, मास भी कैंसिल हो गया था, लेकिन यहाँ मास कैंसिल नहीं होगा, मास अलग है थोड़ा सा, ठीक है। तो मास अलग है तो हम थोड़ा सा इसको और ओपन करेंगे अभी। मास को वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, यानी डेंसिटी की मल्टीप्लाई करेंगे और volume four by three pi R E cube, R E की जगह आर ई माइनस एच की होल क्यूब, ठीक है, इंटू आर ई स्क्वायर, ये वाला स्क्वायर हो गया, upon R E minus H का होल स्क्वायर, वही एम ई को फिर थोड़ा ओपन करेंगे, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, चार बटे तीन पाई आर ई क्यूब, ये हो गया। रो से रो कैंसिल बोलो, ये term cancel, four by three pi cancel, ये कैंसिल, ये इससे कैंसिल, क्या बचा R E minus H upon R E बचा यहाँ से नीचे से, ठीक है। तो जी डैश अपॉन जी, तो जी डैश क्या हो गया, G one minus H upon R, ये निकल के आया, ठीक है, यहाँ से। इससे क्लियर है, एच बढ़ाएंगे तो वन में से घटने वाली चीज़ बढ़, एच बढ़ाएंगे तो ये टर्म बढ़ेगी, ये बढ़ेगी तो वन में से घटने वाली चीज़ कम होगी, कम होगी तो जी डैश भी कम होगा, यानी ए डेप्थ बढ़ेगी तो जी यहाँ पर भी डिक्रीज होगी। यानी जैसा कंडीशन यहाँ थी, हाइट बढ़ने पर भी जी कम हो रहा है और डेप्थ बढ़ने पर भी जी कम हो रहा है। एच को जीरो कर दो जरा। एच को जीरो करने का मतलब है कि हम इस पॉइंट को उठा के और सेंटर पर ले गए, ठीक है। तो एच को जीरो करेंगे तो यहाँ वन आ जाएगा, सो सॉरी एच को जीरो नहीं, एच को बढ़ाएंगे ना, एच को यहाँ से बढ़ते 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 यहाँ, यानी एच को आर ई के बराबर करना है, सॉरी एच को क्या करना है, आर ई के बराबर करना है। तो जैसे ही एच को आर ई के बराबर करेंगे तो एच के प्लेस पर आर ई लिखेंगे, आर ई से R E cancel, one, one में से वन गया जीरो, तो जी वन, जी डैश की वैल्यू हो जाएगी जीरो, यानी अर्थ के सेंटर पे ग्रेविटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। एच को जीरो कर दो। अब सर फिर एच को जीरो करने का मतलब है इस बी पॉइंट को उठा के हम ए पॉइंट पर ले गए, यानी ग्रेविटी फिर वो जी डैश बराबर जी हो जाएगा उस कंडीशन में। तो ओवरऑल सेंटर पे हो गया क्या, सेंटर पे ग्रेविटेशन जी की वैल्यू हो गई जीरो। अगर जी की वैल्यू में हम <clears throat> ग्राफ बनाएँ रेडियस के साथ तो कुछ ऐसा आएगा। देखें ज़रा, ये देखो अर्थ बना रखी है हमने, ये सेंटर है। सेंटर पे जी की वैल्यू अभी भी हमने बताया कि सेंटर पे जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो भाई सेंटर पे जी की वैल्यू क्या होगी, जीरो, तो पॉइंट यहाँ आ गया। अब एच की डेप्थ भाई सेंटर पे है ना ये पॉइंट, ये देखो ये वाला पॉइंट कहाँ पर है, सेंटर पे, तो एच जीरो। अब इसको, इस डेप्थ को थोड़ी सी कम करो, यानी इस पॉइंट को ऊपर को उठाओ ऐसे, ठीक है। तो जब डेप्थ जब बढ़ रही थी तो जी घट रहा था, अब डेप्थ कम हो रही है तो जी बढ़ेगा। तो अब हम देखो ज़रा यहाँ पर पहुँच रहे हैं, डेप्थ को थोड़ा कम कर रहे हैं तो जी की वैल्यू थोड़ी सी बढ़ेगी, ठीक है, जी की वैल्यू बढ़ेगी तो पॉइंट बना यहाँ पर ऐसे। अब डेप्थ को थोड़ा सा और कम किया हमने तो जी यहाँ पर आ गया, ठीक है, यानी ये बना यहाँ पर, पॉइंट बना यहाँ पर। अब डेप्थ को हमने बिल्कुल जीरो कर दिया, हम सेंटर पर आ गए, ठीक है, यहाँ पर आ गए, तो जी की वैल्यू भी जी हो गई। अब यहाँ पर ये जी डैश है एक्चुअली, तो जी डैश बराबर यहाँ पर जी आ गया, सरफेस की बात कर रहे हैं, तो ओवरऑल पॉइंट बन गया यहाँ पर। तो ये हो गया सेंटर से सरफेस तक का जी और हाइट डेप्थ के रेस्पेक्ट में ग्राफ। अब हम करेंगे बात सरफेस के ऊपर जा रहे हैं, जब हम जैसे हम सरफेस के ऊपर जाएँगे तो जी फिर घटना शुरू होगा, लेकिन स्ट्रेटली नहीं घटके क्योंकि इन्वर्स पे फॉलो कर रहा है। मैथमेटिकली अगर हम देखें तो ग्राफ बनेगा कुछ इस तरह से, ऐसे, ठीक है। तो इस तरह से रेडियस और ग्रेविटी है ना, डेप्थ, और देखो इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक तो डेप्थ की बात हो रही है, ऊपर से नीचे आएँगे तो डेप्थ बढ़ रही है, नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो डेप्थ घट रही है। अब यहाँ से ऊपर को हाइट की बात करेंगे कि हाइट बढ़ना, ठीक है, पॉइंट जैसे जैसे हाइट बढ़ेगी वैसे ग्रेविटी कम होगी, लेकिन ग्रेविटी डिक्रीज जो होगी वो लीनियरली ना होके वो कर्व्ड में डिक्रीज होगी इस तरह से, ठीक है, ऐसे, ऐसे इस तरह से ग्राफ चलेगा। यानी यहाँ पर भी डी जी डिक्रीज हो रही है, सेंटर से सरफेस तक तो जी इंक्रीज हो रही है, और या ये कहें कि सरफेस से सेंटर तक जाएँ गहराई बढ़ने पर जी घटेगा, और यहाँ पर हाइट बढ़ने पर जी घट रहा है, ठीक है। तो ये है ग्राफ किसके साथ, डेप्थ और हाइट के रेस्पेक्ट में ग्रेविटी के चेंज का। इसका मतलब ये हुआ जो ग्रेविटी जी की वैल्यू है वो अर्थ की सरफेस पर ही सबसे ज़्यादा होती है। Thank you.